नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मोहित astrology चैनल पे। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेमेडीज़ यानी कि उपायों की। तो ये जो वीडियो है इसको शुरू करने से पहले मैं आपके लिए एक छोटा सा अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ। ये जो अनाउंसमेंट है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट है उन सभी लोगों के लिए जो अपनी कुंडली मुझसे दिखवाना चाहते हैं या कोई एक ऐसा प्रश्न है उनके मन में जो astrology के हिसाब से, ज्योतिष के हिसाब से वो पूछना चाहते हैं। तो इस वीडियो के एंड में मैं आपके लिए एक बहुत ही कमाल का एक अनाउंसमेंट करने वाला हूँ, जिससे कि आप को ये पता चल पाएगा कि आप मुझसे अपनी जन्म कुंडली किस तरीके से मुफ्त में यानी कि फ्री में दिखवा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जब से YouTube आया है तब से ज्योतिष जो हैं YouTube के ऊपर भी अपनी व्याख्या, अपनी एनालिसिस, अपने प्रेडिक्शंस दे रहे हैं। और बहुत सारे ज्योतिषी ऐसे हैं जो YouTube पे ही बहुत सारी रेमेडीज़ बता देते हैं, उपाय बता देते हैं और लोग उन उपायों को करने लग जाते हैं। तो मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि किसी भी उपाय को करने से पहले अपनी कुंडली का विश्लेषण किसी अच्छे ज्योतिषी से ज़रूर करवा लें, क्योंकि उपाय ज़रूरी नहीं है कि आपके लिए सब कुछ अच्छा ही लेकर के आ रहे हो। हो सकता है कि आपने किसी ऐसे प्लैनेट का उपाय कर लिया हो जो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे रहा हो, मगर उस रेमेडी के बाद वो प्लैनेट शांत हो गया हो और आपको रिजल्ट्स देना बंद कर गया हो। या फिर आपने कुछ ऐसे प्लैनेट कर लिए, किसी ऐसे प्लैनेट को छेड़ लिया है जो कि आपको ख़राब रिजल्ट दे सकता हो। तो किसी भी उपाय को करने से पहले एक अच्छे ज्योतिषी से संपर्क ज़रूर करें, अपनी कुंडली का विश्लेषण ज़रूर करवाएं, क्योंकि ज़्यादातर जो उपाय होते हैं वो एक स्पेसिफिक कुंडलियों के हिसाब से होते हैं। हो सकता है कि कोई उपाय आपके लिए अच्छा ना हो और आप वो कर रहे हो, हो सकता है कि कोई उपाय किसी और के लिए अच्छा हो लेकिन वो उपाय नहीं कर रहा हो। तो इसको जानने के लिए कि कौन सा उपाय आपके लिए सही है, कौन सा उपाय आपके लिए गलत है, आपको अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो किसी भी YouTube के वीडियो के ऊपर जो भी रेमेडीज़ जो दी गई हैं, उपाय की जो बात की गई है, उसके ऊपर आंख मूंद करके नहीं चलना है, आंख मूंद करके अपनी रेमेडीज़ को परफॉर्म नहीं करना है। अच्छे ज्योतिषी की सलाह ज़रूर लेनी है। ये कुछ उसी तरीके से है जैसे कि जब भी कोई व्यक्ति बीमार होता है तो वो डॉक्टर के पास जाए और डॉक्टर से अपना डायग्नोसिस करवाए और डॉक्टर से ही अपना ट्रीटमेंट ले, ना कि वो अपने ही मन से YouTube पर देख करके और दवाइयाँ लेने लग जाए और उसको पता चले कि कुछ समय बाद उसकी सेहत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। तो किसी भी इस तरह की चीज़ों से हमें बचना है, हमें उपाय अपनी कुंडली के विश्लेषण के बाद ही करवाने हैं। तो चलिए अब मैं वो अनाउंसमेंट करता हूँ, वो आपको बताता हूँ कि मैं कौन सा आपके लिए एक उपहार लेकर के आया हूँ, एक तोहफ़ा मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ।
कि किस तरीके से आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवा सकते हैं या अपना कोई भी एक प्रश्न मुझसे पूछ सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट बॉक्स में अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना टाइम ऑफ बर्थ और अपना प्लेस ऑफ बर्थ, यानी कि आपकी जन्म की तारीख, आपके जन्म का समय और आपके जन्म का स्थान अपने एक सवाल के साथ लिख करके मुझे कमेंट बॉक्स में भेज देना है। मैं उन सभी सवालों में से आप में से जितने भी लोग वो सवाल मेरे को लिख करके भेजेंगे, अपनी डिटेल्स मुझको भेजेंगे कमेंट बॉक्स में से, उसमें से मैं एक एक क्वेश्चन को लूंगा और उसका आंसर अगले वीडियो के अंदर करूंगा।
मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। कमेंट बॉक्स में मुझे अपने जन्म की तारीख, अपने जन्म का समय और अपने जन्म का स्थान लिख करके भेजिए, ताकि आप में से किसी एक व्यक्ति का सवाल का जवाब मैं अपने अगले वीडियो में दे सकूं। इस चैनल के साथ और मेरे साथ बने रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और BELL Icon को ज़रूर दबाइए, ताकि अगला जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूं इस चैनल पे आपके पास वो सबसे पहले आ जाए। अपने दोस्तों के साथ, अपने सगे संबंधियों के साथ, अपने चाहने वालों के साथ, ज्योतिष के प्रेमियों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, ताकि उन लोगों के पास भी ये मौका हो कि वो भी अपने जन्म की तारीख, अपने जन्म का स्थान और अपने जन्म का समय मुझे अपने कमेंट बॉक्स में लिख करके दें, ताकि वो भी इस जो ये कॉन्टेस्ट है और या मैं कह सकता हूँ कि ये जो मेरा अनाउंसमेंट, जो तोहफा मैं आपको देना चाहता हूँ, हो सकता है कि वो उसके हिस्सेदार, उसके भागीदार बन सके।